हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम आज आप सभी को बीजीय व्यंजकों का योगफल करना सिखाएंगे। तो ये देखिए हमारा सवाल है, आठ ए माइनस टू बी तथा two A plus two B, इन दोनों को जोड़ना है। तो जब हम बीजीय व्यंजकों को जोड़ते हैं तो उसमें कुछ सजातीय पद होते हैं। अब यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि हम सजातीय पदों को ही जोड़ते और घटाते हैं। तो ये क्षैतिज क्रम में लिखा गया है, तो आइए इसको हम ऊर्ध्वाधर क्रम में लिख लेते हैं। तो ऊर्ध्वाधर क्रम में जब हम इसको लिखेंगे, तो आइए इसको लिखते हैं। तो यहाँ हम इसको ऊपर लिख लेंगे, यानी आठ ए माइनस टू बी, इसको जब ऊपर लिख लेंगे और इसको नीचे लिखेंगे, इसके two A plus two B. अब यहाँ ध्यान देना है, इसको जोड़ना है और जोड़ते समय हम सजातीय पद के नीचे सजातीय पद लिखते हैं, यहाँ ध्यान देना है यही। अब यहाँ देखिए ए ए सजातीय हैं, इसके इसका गुणांक आठ है और इसका गुणांक दो है, और यहाँ बी बी सजातीय हैं, इसका गुणांक दो है, इसका गुणांक भी दो है। तो यहाँ पर हम संख्याओं को आपस में जोड़ देंगे, आठ और दो दस हो जाएगा, आठ दो दस हो जाएगा। इसके बाद यहाँ ए लिख देंगे। अब यहाँ माइनस टू ए और प्लस टू बी है, तो माइनस टू प्लस टू ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर हम जीरो लिख देंगे, यानी ये खत्म हो जाएगा। तो इसका उत्तर हमारा आ जाएगा इन दोनों का दस ए धन दस ए धन जीरो, यानी इसको लिख सकते हैं, आंसर हमारा आ जाएगा आंसर दस ए। जीरो जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, किसी भी संख्या या व्यंजक में जीरो जोड़ेंगे तो उसका मान उतना ही रहता है। तो इस तरीके से हम बीजीय व्यंजक को जोड़ते हैं। आइए एक और सवाल के माध्यम से इसको क्लियर करते हैं। अब ये रहा हमारा दूसरा सवाल, सात ए माइनस चार B, five A plus two B तथा minus two A minus three B, इसको जोड़ना है इन तीनों को। तो आइए हम इसको पहले इसको और इसको जोड़ लेते हैं, इसके बाद जितना आवे उसमें इसको जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे सात ए माइनस फोर बी, अब इसको इसके नीचे लिखेंगे five A plus two B plus two B. ध्यान देना है कि जोड़ते समय सजातीय पद को सजातीय पद से ही जोड़ेंगे। यहाँ पर सात और पाँच इसको जोड़ लेंगे, सात पाँच बारह ए हो जाएगा। अब यहाँ माइनस फोर है और यहाँ प्लस टू है, बी है, दोनों सजाती हैं, तो माइनस फोर प्लस टू ये माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू बी। यहाँ जोड़ते समय जो ज़्यादा रहता है वही बचता है, माइनस ज़्यादा है तो यहाँ माइनस लिख देंगे, इसके बाद दो आ जाएगा यहाँ पर। तो इन दोनों को हमने जोड़ा, इसको और इसको, तो हमारा इतना आया। अब इसमें हम इसको जोड़ लेंगे, आइए इसको भी जोड़ लेते हैं। अब अब यहाँ पर माइनस टू ए Minus two a minus three b है, माइनस थ्री बी। अब यहाँ जोड़ते समय हम ध्यान देना है कि चिन्ह नहीं बदलता है। अब ये हमारा है बारह और ये माइनस दो, तो प्लस ज़्यादा है तो प्लस ही बचेगा, बारह में से दो घटाएंगे तो यहाँ दस ए हो जाएगा और यहाँ माइनस दो है माइनस तीन है, तो माइनस माइनस जब रहते हैं तो माइनस होता है, लेकिन अंकों को जोड़ देंगे, तीन दो पाँच हो जाएगा, पाँच बी, तो यानी दस ए ऋण पाँच बी यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से दो या दो से अधिक व्यंजक अगर दिए गए हैं तो उनको हम बहुत ही आसानी से सजातीय पद के नीचे सजातीय पद लिख करके जोड़ देते हैं। अब ये रहा अगला सवाल हमारा, उन्नीस x square minus five y square, three x square plus five y square तथा minus two a minus three b, इनको जोड़ना है। तो हम जानते हैं कि सजातीय पदों को ही जोड़ते हैं, बीजीय व्यंजकों में जो सजातीय पद होते हैं उन्हीं को ही जोड़ा या घटाया जाता है। तो आइए इसको हम लिखते हैं यहाँ पर उन्नीस x square minus five y square. अब यहाँ three x plus five y, three x square है यह, ये थ्री एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर हम थ्री एक्स स्क्वायर लिख देंगे और यहाँ पर plus five y square, plus five y square लिख देंगे। अब इन दोनों को हम जोड़ देंगे, यहाँ ये भी धन है ये भी धन है, तो धन धन आपस में जुड़ जाएंगे तो उन्नीस और तीन कितना हो जाएगा बाईस। यहाँ पर हम लिख देंगे बाईस एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस फाइव है प्लस फाइव है तो दोनों प्लस जीरो यहाँ हो जाएगा। अब इसमें minus two a minus three भी जोड़ना है, तो ये दोनों विजातीय पद हैं, ये सजातीय ये दोनों थे, ये भी सजातीय था, लेकिन ये विजातीय पद हैं, तो इसको हम इसी में इस तरीके से लिख लेंगे, यानी हम minus two a minus three b, विजातीय पदों को नहीं जोड़ सकते हैं या इसको लिख सकते हैं हम बाईस x square minus two a minus three b, क्योंकि शून्य जोड़ने से कोई मतलब नहीं होगा, उतना ही आएगा, तो यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरीके से जो सजातीय पद हैं उनको जोड़ लेते हैं, जो नहीं सजातीय रहते हैं उनको वैसे लिख देते हैं चिन्ह के साथ। आशा करता हूं कि अब आप सभी बीजीय व्यंजकों का कोई भी सवाल योगफल से संबंधित दिया रहेगा तो उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब आइए घटाव से संबंधित सवालों को हल करते हैं। अब ये अगला सवाल हमारा घटाव से संबंधित है। इसमें दिया गया है two x y minus two y square plus three x square plus five y square में से x y plus three x z minus y square को घटाना है। तो इसमें हम जो दिया गया है इसमें सजातीय पद को पहले हम जोड़ घटा जोड़ लेते हैं। यहाँ पर हमारा है two x y अब यहाँ माइनस टू वाई स्क्वायर है और ये plus y, five y square है, तो प्लस फाइव माइनस टू ये हो जाएगा plus three, plus three y square और यहाँ प्लस थ्री एक्स स्क्वायर दिया गया है। अब इसमें से घटाना है, यहाँ ऋण चिन्ह लगा देंगे, जो चीज़ घटाते हैं इसको ब्रैकेट में लिख देंगे, x y plus three x z, three x z minus y square. अब यहाँ जब घटाते हैं तो कोष्ठक के अंदर वाले चिन्ह बदल जाएंगे, धन रहता है तो ऋण हो जाता है और ऋण रहता है तो धन हो जाता है। अब इसको हम ऊपर नीचे लिख करके भी घटा सकते हैं। यहाँ पर हम लिख देंगे two x y plus three y square plus three x square. अब यहाँ ये देख रहे हैं एक्स वाई है, ये भी एक्स वाई है, ये सजाती हैं, लेकिन यहाँ ऋण चिन्ह हो जाएगा तो यहाँ माइनस एक्स वाई लिख देंगे। अब यहाँ पर थ्री एक्स जेड है, ये सजाती नहीं, ये विजातीय पद है, इसको लास्ट में लिख देंगे। यहाँ माइनस वाई स्क्वायर है तो यहाँ पर कोष्ठक के बाहर ऋण चिन्ह है, ये भी ऋण है तो धन हो जाएगा, यहाँ पर धन वाई स्क्वायर लिख देंगे। और यहाँ पर थ्री एक्स जेड, इसको माइनस लिख देंगे, माइनस थ्री एक्स जेड। ध्यान देना है कि कोष्ठक के बाहर अगर ऋण चिन्ह है तो अंदर के सारे चिन्ह बदल जाते हैं, प्लस रहता है तो माइनस, माइनस रहता है तो प्लस। अब इसको हम सरल कर लेंगे तो दो एक्स वाई और एक एक्स वाई, यहाँ एक लिख देंगे तो दो में से एक घटाएंगे तो एक आएगा, तो यानी एक्स वाई ही बचेगा यहाँ पर। और प्लस यहाँ तीन एक वाई स्क्वायर है और ये एक वाई स्क्वायर, तो तीन एक चार वाई स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर। अब ये दोनों विजातीय हैं तो इसको लिख लेंगे, वैसे ही उतार लेंगे, three x square minus three x z. यही जो घटाव होगा हमारा, जो दिया गया व्यंजक है, उनको जब हम परस्पर घटाएंगे तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। अब आइए एक आध सवाल और देख लेते हैं। अब ये रहा हमारा अगला सवाल, A square minus three B square plus seven A B में से minus A square minus three B square plus seven A B को घटाना है। यहाँ पर हम ऐसे इसको ऊपर लिख लेंगे, A square minus three B square plus seven A B. अब इसमें से हमको घटाना है minus A square minus three B square plus seven A B, plus seven A B. अब यहाँ जब घटाते हैं तो हमने बताया कि घटाते समय चिन्ह बदल जाते हैं, माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस है तो ये भी प्लस हो जाएगा और ये प्लस है तो ये माइनस हो जाता है। अब यहाँ पर A square plus A square, तो A square plus A square ये हमारा एक ए एक ए ये दो ए स्क्वायर हो जाएगा।
और ये माइनस थ्री बी है, ये प्लस थ्री बी है, तो माइनस थ्री प्लस थ्री ये कैंसिल हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। और यहाँ पर देख रहे हैं plus seven a b minus seven a b, ये भी दोनों प्लस सेवन माइनस सेवन ये भी कैंसिल हो जाएंगे। तो two a square plus zero हो जाएगा, टू ए स्क्वायर प्लस यहाँ जीरो, तो यानी हमारा आंसर जो हो जाएगा टू ए स्क्वायर, यही हमारा आंसर होगा, क्योंकि जीरो जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, यही आंसर आ जाएगा। इन दोनों इसमें से जब इसको घटाते हैं तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने आज आप सभी को संक्षेप में बीजीय व्यंजकों के योगफल और अंतर से संबंधित कुछ सवालों को हल कर सिखाने का प्रयास किया। आशा करता हूं कि ये सभी सवाल आप सॉल्व कर लेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।